हेलो गईस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए विडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गईस की Samsung Galaxy M35 5G फोन में आप लोग इस फोन को पावर ओफ कैसे कर सकते हो अगर आपके पास एक Samsung Galaxy M35 5G phone है और इस phone को आपको switch off करना है without power button अगर आपका power button खराब हो चुका है power button काम नहीं करें तब आप लोग अपने phone को कैसे switch off करेंगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाई साप लोगों को इसलिए वीडियो को last तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को like कर दीजे और channel को भी subscribe जरूर से कर लिजे तो चलिए guys वीडियो को start करते हैं without power button अपने phone को switch off करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद नीचे scroll down करेंगे तो आपको एक option देखने को मिलेगा guys accessibility का तो इस accessibility के option पर 클릭 करेंगे क्लिक करने के बाद यह आपकर एक option आईगा guys interaction and dexterity का तो इस interaction and dexterity के option पर klik कर दीजे klik करते अ Assistant menu का option मिलेगा और यह option को आपको on करना है आउन करने के लिए आपर जो स्वीच है इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद allow का option आगा, allow पे क्लिक करेंगे, तो जो यह option यह on हो जाएगा, on होती है आपके screen में एक shot cut button आएगा, तो इस shot cut button पे click करेंगे, swipe करेंगे तो power of menu का option मिलेगा इस पर क्लिक करेंगे तो देख सकते स्वीच ओफ का option आ गया है तो देख सकते हैं पर मैंने power button का इस्तेमाल नहीं किया गया इस without power button आप लोग ऐसे करके स्वीच ओफ कर पाएंगे और एक तरीका है गया आपको उपर से स्क्रॉल डाउन करना है तो यहाँ पर एक – देखने को मिलेगा इस लोगो पर क्लिक करना है क्लिक करती देख सकते आप लोगों का आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई